बारत माता की जेए बारत माता की मंचपर उपस्तिक भारती जंसा पार्टी के हमारे प्रदेश अत्यक्ष सम्मानिय सतीश पुनिया जी भारती जंसा पार्टी के विधाल सभा में उपनेता सम्मानिय राजेंदर आठोड जी केंडर सरकार में भारत के जलसन सादन मंसरी सम्मानिय वजेंडर सिंग जी भारत सरकार में कृशी राचिय मंतरी सम्मानिय के लाज चाओदरी जी पार्टी के वरिश लेता सम्मानिय रामे जी अलवर के इस रख्षिन के हमारे दिलाजेक्ष भाई बलवान जी विस यात्रा में मेरे साथ चल रहे चितोड के हमारे सांसर सीपी चाओदरी जी हमारे सीपी जोशी जी हमारे दोधपुर के राजेसभा के सदस्य सम्मानिय राजे दिलो जी एल अलवका जी और दिस हमारे कारिक्रम के संयोचर बाई संदीर दायमा जी अन्मानिय के हमारे विदायक संदीर शर्मा जी मैं बोलने लगाए तो संदीजी जी बोले कि मैं पहले कुछ कह दो मैंने का संदीजी जी तो तब कही दिया इतनी अच्छी रागरी गाई और मैं तो सच कहता हूँ कि इस आशिर्वाद यात्रा में आपने आपने मेरा मान पढ़ाया सकता और मान संमान उससे मैं धौत अभी बहुत हूँ परसो राजिस्तान ने जुनिलों के खानवा गाउ में गया था और आज बिवाड़ी आया तो यह इलाका लगाता मैं घूमता रहा हूँ हमारे बालब्याद को भी बोले कि बैसान साथ हो गया वल्वर का क्या होगा मैंने का माराजी इसी साथ से अलवर में ESIC का मेडिकल कॉलेग शुदूर है संभी जी बोले बिवाड़ी का क्या होगा मैंने का बिवाड़ी में भी जो हमारा ESIC का एस्पताल का जो बैड है उसकी शमताओं को और बढ़ाने होगा मैंने का बिवाड़ी में एक महीने चे अंदर रहाएं और अलवर तो मेरे को लगता है कि सोभाटे के रूप में मेरे को अलवर मिला है क्योंकि श्रम मंत्राले में यहां की विवाड़ी के विवाड़ी में रूजगार के संभावना की विवाड़ी में भी एस्पी सुईदाओं की ज़ंध मैं मंत्री बना और सन्जेजी हमारे बाएं और आने के बास उनों नेका मुझा थे LA में पहले से आमारा जो PS का शेत्री कार dig Brad हुष हैं और मैं यह जानता हूँ यह अलवल हमारी वह जगह है जह दुनिया का सब्सेयक अच्छा सरिस्ऩा में बालकनाज जी, सतीर जी सब लोग बेटें मेरे लिए तो इससे बड़ा सुभाग के हो गाई नहीं कि मैं सरिस्का को दुरिया के लख्षे पर लेकर जाए और मैं जानता हूँ, ये इलाका सैनिकों की धर्ती है, ये इलाका वीरों की धर्ती है जब हम रे जागला का दिरोस बदाते हैं तो गुड़गाओं के मेहंदर गड़के जुझनु के नई अलवर के भी हमारे जवान चाहिना के खिलाब लड़ते हैं, उस मेरे जागला में चाहीर में और मैं राजस्तान की जिस जन आशिरवाद यात्रा में तीन दिन के लिए जा जिन्दाबाद के नारे मत लगाना, अगर नारे लगाने तो यात्रा में केवल वारत माता की जय और भार्टी जन्ता पार्टी जिन्दाबाद के लड़ते हैं, पृदान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आगे बढ़ाने का काम किया, आज हम जितने भी मंच पर लोग बैट है, पृदान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के सिपाही बन करके जन्ता का आशिरवाद उनके लिए और देश में उनकी सेवा के लिए सम्मान के लिए हम जितने, पृदान मंत्री जी के उन संकल्पों के आशिरवाद के लिए है, जो आत्म निर्वर भारत को बनाने के लिए, आत्वंदर भारत की सनचरा को आगे बड़ाने के लिए वो लगाता जिसके लिए काम कर रहे के लाकımızिर भारत की संकलपणा में राजस्तान भी आता रजयंदर जी यहां पर है उम जोग सुना संकलपयात्रा में लगाता ग этих फ्रीकितें पंसे वरहें प्रेस काlle हैं भामाचा योजना से लेकर बहुत सारी योजना वहांद़ुरा जी नेतर्थ में के ने जर्थ तर्स पाफ सार तर्स ली के वर जर्थ चल रही है वहांद चल रही है कोन सी को ले कृस्सा कुछ जिता कि अभी सब्सक्राइब करने के लिए निकले हम आप सब का आशिवा देने के निकले हम आप सब की सेवा करने की भावना का संकल्क लेकर के निकले मेरे मन में आप के साथ लंबी बात करने की इच्छा थी लेकिन आज हमें इस शाम को 6 बजे तक जैपुर पहुच रहा है और मानिया अध्यक जी इस पूरी आत्रा का नेत्रतों करते लिए किसी भी जगह पे सबी जगह पे जितने भी आपके और इतनी बड़ी संक्या में मेरी करने में लगी हुई है और इसलिए तो इस इलागे को तो ज्यादा कुशी होगी कि इस बार मोदी जी ने सैनिक स्कूल में भी लड़कियों के लिए इसकार गोलते हमारी बीग बेटियों को सैनिक स्कूल में भी एडूशन जैसा भी जैसा भी बहुत सारे किशन मेरे मन में आपके साथ बातकी करने के हैं लेकिन आगे लंबी यात्रा पे जाना है आज तो आपसे केवल विए चुशन अवसरी साहरा हुए टेम को मिले टीम राजस्तार में वाकिसे सम्कूल का इशार से तो हर दगा कर भारत ते जंसा पार्टी के सब्सक्राइब भारत है उसकी संकल करता करें जैहिंग आजबारत झाल